हेलो दोस्तों, मैं यहाँ देर रात तक पढ़ रहा था। मैं आपको एक टिप देना चाहता था, यदि आप उस प्रकार के व्यक्ति हैं जो पढ़ते समय आसानी से विचलित हो जाते हैं, या यदि आप वास्तव में थका हुआ महसूस कर रहे हैं, या आपका ध्यान या आपकी एकाग्रता वहाँ नहीं है और आपको लगता है कि आप वाक्यों को बार-बार पढ़ रहे हैं, यह एक बहुत ही सरल बात है जिसे आप कर सकते हैं। इसलिए आपका मस्तिष्क प्राइमिंग नामक इस चीज में वास्तव में अच्छा है और इसलिए आप वास्तव में अपना ध्यान केंद्रित कर सकते हैं इसके शीर्ष पर ही। तो अनिवार्य रूप से या आप यह कर रहे हैं कि आप पाठ में दी गई जानकारी को समझने और संसाधित करने में सक्षम होने के लिए आवश्यक एकाग्रता और फोकस की मात्रा को कम कर रहे हैं। इसलिए मेरे पास एक शोध लेख है जिसे मैं यहाँ पढ़ रहा हूँ। फिलहाल आप जानते हैं कि लगभग नौ बजे हैं। मेरा पूरा दिन काफी व्यस्त रहा। मैंने अभी-अभी स्नान किया है और मैं वास्तव में आराम महसूस कर रहा हूँ, लेकिन परिणामस्वरूप मेरा मस्तिष्क चाहता है कि आप जान ले कि पिछले कुछ एपिसोड देखने जाएं, रिक और मॉर्टी, और इस तरह से इसे पूरा करने के लिए मैं जो करने जा रहा हूँ वह है अपने फोकस पर परत चढ़ाना। इसलिए मैं जो करता हूँ वह यह है कि मैं सबसे पहले इस पैराग्राफ से शुरू करने जा रहा हूँ और मैं इसे एक-एक करके ले जाऊंगा। इसलिए मैं पहले यह पैराग्राफ करूंगा और फिर मैं अगला पैराग्राफ करूंगा और इसी तरह आगे बढ़ूंगा। और मैं जो करने जा रहा हूं वह यह है कि मैं इस पैराग्राफ को सिर्फ कीवर्ड चुनकर देखूंगा। मैं यह बहुत जल्दी करने जा रहा हूं और मैं इसे समझने की कोशिश नहीं करने जा रहा हूं, लेकिन मैं जो करने जा रहा हूं वह है खुद को कुछ मुख्य शब्दों और मुख्य अवधारणाओं से परिचित कराना जो इस पैराग्राफ में सामने आने वाले हैं। तो आप इसे मेरे साथ कर सकते हैं। आप बस इस पेज को देखें, यहाँ इस पैराग्राफ को, और बस एक बहुत ही त्वरित नज़र डालें कि आप क्या देख सकते हैं। अगर मैं इसे देखता हूँ तो मैं शब्द चुन रहा हूँ, आप जानते हैं, कबूतर उत्तेजना तुलना नमूना स्किनर स्पष्ट रूप से एक नाम प्रयोगशाला अनुसंधान मानव प्रतिभागी। तो बस आप विभिन्न कीवर्ड जानते हैं तो उस पर जाने की कोशिश करें और इसे पढ़ें अनुच्छेद, और जब आप इसे पढ़ते हैं तो आपको उन कीवर्ड के बारे में एक बहुत ही सामान्य विचार प्राप्त होता है जिन्हें आप पॉप अप होते हुए देख सकते हैं। अब आप इस पर पकड़ बनाए रखने की कोशिश नहीं कर रहे हैं।
जानकारी और जितना समय मैंने अभी आपको दिया है, वह संभवतः आपकी नज़र को जल्दी से समझने के लिए पर्याप्त है, लेकिन यह क्या करेगा? यह बस आपके मस्तिष्क को थोड़ा सा काम करने पर मजबूर कर देगा। मैं देख रहा हूँ, मैं इतना थक गया हूँ कि मैं ठीक से बोल भी नहीं पा रहा हूँ। बस आपके दिमाग को थोड़ा काम करना होगा और बस उन कुछ शब्दों के बारे में सोचना शुरू करना होगा ताकि जब यह सामने आए तो यह एक परिचित एंकर पॉइंट हो और ऐसा इसलिए है कि यह पहली परत है और अगली चीज़ जो आप करने जा रहे हैं। ऐसा करें कि जब आप इसे पढ़ेंगे तो आप इसे इस प्रकार के जन्मों में पढ़ेंगे और आप तेजी से आगे बढ़ने की कोशिश पर ध्यान केंद्रित नहीं कर रहे हैं। आप जिस चीज़ पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं, वह वास्तव में मुख्य एंकर में खुद को डुबोने की कोशिश कर रहा है। वाक्य में बिंदु इसलिए वाक्य का प्रत्येक भाग वास्तव में महत्वपूर्ण नहीं है, है और कुछ वाक्य स्वयं बहुत महत्वपूर्ण नहीं हैं। वे बस अगले बिंदु के लिए पुल की तरह हैं। इसलिए यहाँ के लिए एमटीएस प्रक्रियाओं का उत्तेजना नियंत्रण पर उपयोग और अनुसंधान का एक लंबा इतिहास है। इसलिए मेरे लिए जब मैंने इसे पढ़ा तो यह एक वास्तव में महत्वपूर्ण वाक्य नहीं था, लेकिन यह मुझे बताता है कि कम से कम यह पैराग्राफ उत्तेजना नियंत्रण के इतिहास के बारे में बात करने जा रहा है और इसलिए यह सब संभवतः उत्तेजना नियंत्रण के इतिहास के बारे में सामान है। इसलिए जब मैं इसके माध्यम से जाता हूँ तो मैं मूल रूप से कबूतरों को पढ़ाने के लिए स्किनर द्वारा वर्णित एक प्रक्रिया का पालन कर रहा हूँ। इसलिए वास्तव में वाक्य में मेरा लंगर बिंदु कबूतर है। इसलिए मैं इस बारे में बहुत अधिक सोचने की जहमत नहीं उठा रहा हूँ कि मैं वाक्य के इस भाग में क्या पढ़ रहा हूँ। मैं बस इसे बहुत जल्दी से पढ़ रहा हूँ, लेकिन मैं अपने दिमाग को कबूतरों को पढ़ाने पर बैठने दे रहा हूँ। ठीक है, प्रक्रियाओं का पालन करते हुए मैं कबूतरों को समान रंगों से मेल खाने के लिए सिखा रहा था और इसका उपयोग प्रारंभिक अनुसंधान रखरखाव परीक्षण और गैरमानव अनुसंधान प्रतिनिधि पदार्थ अकेले उत्तेजनाएँ बनाते हैं, जो केवल विषय के प्रस्तुत किए जाते हैं, एक नमूने के लिए एक अवलोकन प्रतिक्रिया बनाते हैं। उदाहरण के लिए एक कबूतर को तुलनात्मक उत्तेजनाओं तक पहुँच प्राप्त करने के लिए उस कुंजी को चुनना चाहिए जिस पर नमूना प्रस्तुत किया जाता है। तो क्या आप देखते हैं, मैं पढ़ रहा हूँ कि मैं कुछ हिस्सों को बहुत तेजी से पढ़ रहा हूँ।
क्योंकि यह रजिस्टर नहीं हो रहा है या ऐसा कुछ है जिसके बारे में मुझे वास्तव में सोचने की ज़रूरत है, लेकिन मैं खुद को धीमा कर रहा हूँ और जो कहा जा रहा है उसके बारे में वास्तव में धीरे धीरे सोच रहा हूँ, उस कहानी को अपने दिमाग में बना रहा हूँ, और एक बार जब यह एक साथ जुड़ जाता है, जब आप वास्तव में थके हुए होते हैं, तो इसमें बहुत समय लग सकता है। एक बार जब यह समझ में आ जाता है तो आप समझ जाएँगे कि वह किस बारे में बात कर रहा था और फिर आप जल्दी से फिर से आगे बढ़ सकते हैं। इसलिए विचार यह है कि जब आप थके हुए होते हैं तो एक ही चीज को बार बार फिर से पढ़ना आसान होता है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपका ध्यान भटक रहा होता है। आप यह महसूस नहीं कर रहे होते हैं कि आप निष्क्रिय रूप से पढ़ रहे हैं और यह बहुत निराशाजनक हो सकता है। हम जो कर रहे हैं वह यह है कि हम खुद को थका हुआ होने दे रहे हैं और वास्तव में ध्यान नहीं दे रहे हैं, हम केवल थोड़ा सा ध्यान बचा रहे हैं।